कैसे हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हम कर रहे हैं परीक्षाओं की तैयारी। परीक्षाओं की तैयारी के सिलसिले में हम लोगों ने 10वीं और 12वीं दोनों कक्षाओं के लिए सारे विषयों पर आपको, आ, पढ़ाना शुरू कर दिया है। ये सारे वीडियोस आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपनी तैयारी शुरुआत से रखें। अगर आप चाहते हैं कि आपको एडिशनल कंटेंट जैसे कि शॉर्ट नोट्स, माइंड मैप और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस भी मिलें तो आप हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें जो प्ले स्टोर में फ्री में अवेलेबल है और वहां से आपको एग्जाम सीरीज मिशन 2023 के सेक्शन में ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। अब हमारी चर्चा किस विषय पर है? हमारी चर्चा आज है नाभिक के विषय पर। इससे पहले हम लोगों ने परमाणु जो चैप्टर है वो कंप्लीट किया हुआ है। हम जो है परमाणु और नाभिक ये दोनों जो है चैप्टर जब एक साथ कंप्लीट करते हैं तो एक यूनिट बनता है जहां से आपको 3 अंक वाले दो प्रश्न पूछे जाएंगे। अब आपसे 3 अंक वाले दो प्रश्न पूछे जाएंगे तो कुल मिला के इस चैप्टर से 6 अंक बनते हैं, जिसमें से कुछ की तैयारी हम लोगों ने नाभिक चैप्टर में, अ, मतलब परमाणु चैप्टर में कर ली है और अब हम नाभिक पढ़ने वाले हैं। यहाँ पर किन बातों का ध्यान रखना है, चलिए आइए देखते हैं। सबसे पहले हमारा प्रश्न है कि द्रव्यमान क्षति क्या है और निम्न अवस्था में नाभिक का द्रव्यमान सदैव उसके घटक न्यूट्रॉनों और प्रोटॉनों के द्रव्यमान के योग से कम होता है। इसके कारण को समझाना है। देखिए सबसे पहले हम देखेंगे कि ये जो नाभिक है वो बनता किससे है, ठीक है, क्योंकि हम PYQ सीरीज कर रहे हैं, क्योंकि हम PYQ सीरीज कर रहे हैं इसलिए जो है हम प्रश्नों के ऊपर आधारित बातें ही करेंगे, लेकिन कुछ जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो आपको जाननी ही चाहिए हम उसके बारे में भी लगातार चर्चा करते रहेंगे। चलिए आइए देखते हैं। तो अब एक परमाणु है और इस परमाणु में सारा का सारा धनात्मक आवेश जो है वह केंद्र पर स्थित होता है और इस केंद्र को हम जो है नाभिक कहते हैं। इसके अलावा इसके आसपास इलेक्ट्रॉन होते हैं जो बाह्य कक्षा में एक निश्चित ऊर्जा कक्षा में जो है गति कर रहे होते हैं। ये जो केंद्र है इसका नाम है नाभिक और इसके अंदर क्या-क्या पाया जाता है भैया, तो इसके अंदर जो है आपको प्रोटॉन मिलते हैं, प्रोटॉन मिलते हैं और प्रोटॉन के अलावा यहाँ पर न्यूट्रॉन मिलते हैं, न्यूट्रॉन मिलते हैं, ठीक है। इन दोनों को एक साथ मिलाकर हम न्यूक्लियॉन बोल देते हैं, न्यूक्ली, न्यूक्लियॉन बोल देते हैं, ठीक है। अब न्यूक्लियॉनों के बारे में जो है अगर हम बताया जाए तो किसी भी परमाणु को हम जैसे कि, आ, क्या होता है, कार्बन है तो कार्बन को सी सिक्स ट्वेल्व से प्रदर्शित करते हैं। अगर नाइट्रोजन हो गया तो इसको जो है सेवन, एन और यहाँ पर 14 से प्रदर्शित करते हैं। यहाँ पर ये जो 6 है यह प्रोटॉनों की संख्या को प्रदर्शित करता है और इसे हम द्रव्यमान संख्या कहते हैं, परमाणु संख्या कहते हैं। और इसके बाद में यह 12 जो है प्रदर्शित करता है आ, कुल मिला के जो है परमाणु का भार क्या होता है, इसलिए इसे हम परमाणु भार कहते हैं। यहाँ इसको हम एक जनरल फॉर्मेट में X और यहाँ पर Z और यहाँ पर A से जो है प्रदर्शित कर सकते हैं। Z जो है वह द्रव्यमान संख्या है, परमाणु संख्या है और यह आपको कुल मिला के प्रोटॉनों की संख्या बताता है। इसके साथ साथ आपको यह भी पता चलता है कि कुल मिला के यहाँ पर आ, कितने इलेक्ट्रॉन भी होने वाले हैं। उसके साथ साथ यह है परमाणु भार, और परमाणु भार को जो है अब अगर आपको जो है यहाँ निकालना है तो यहाँ पर न्यूट्रॉनों की संख्या और प्रोटॉनों की संख्या को जोड़कर जो है कुल मिला के परमाणु भार मिलता है। अब यहाँ पर अगर आप फिर से जो है गणना करें तो न्यूट्रॉनों की संख्या निकालने के लिए आप ए में से Z घटा देंगे तो आपको परमाणु न्यूट्रॉनों की संख्या मिल जाएगी। अब अगली चीज़ क्या है कि अगर आप जो है किसी एक भारी नाभिक वाले परमाणु को जो है ले लेते हैं, इस भारी नाभिक का एक उदाहरण ले लेते हैं यू टू थर्टी एट. अब यहाँ पर जो है जब आप धीरे धीरे गति से गतिशील एक न्यूट्रॉन को लाकर टकराते हैं तो यह भारी नाभिक जो है वह टूट जाता है और इसके दो संतति नाभिक बनते हैं। अब इन संतति नाभिकों का जो है कुल मिला के द्रव्यमान एम ए और यहाँ पर द्रव्यमान एम बी ले लेते हैं। तो जब आप जो है एम ए एम बी और कुल मिला के निकले हुए न्यूट्रॉनों की संख्या को जोड़ देंगे तब भी इसका जो है द्रव्यमान इस न्यूट्रॉन और इस भारी नाभिक को जोड़ने से मिले हुए द्रव्यमान से कम आता है। इसका कारण ये है कि इस नाभिक में जो इसकी बंधन ऊर्जा होती है, जो इसकी जो है आप समझ सकते हैं कि यह एक मजबूत दीवार है जो इतने सारे प्रोटॉनों को एक साथ संचित किए हुए है। इसके टूट जाने पर जो है यहाँ पर द्रव्यमान की एक क्षति होती है जिसको हम डेल्टा एम कहते हैं। और यह द्रव्यमान की क्षति जो है कैसे होगी, मान लेते हैं कि इस भारी नाभिक का जो द्रव्यमान था, मान लेते हैं कि इस भारी नाभिक का जो द्रव्यमान था वो कैपिटल एम था। और इसके बाद में जो है हम यहाँ पर क्या करेंगे कि यहाँ पर जो है कुल मिलाकर जो है न्यूक्लियनों का जो है द्रव्यमान को निकालने का प्रयास करेंगे। कुल मिलाकर न्यूक्लियनों का द्रव्यमान क्या होगा, Z ये प्रोटॉनों की संख्या है और गुणा अगर हम मास ऑफ प्रोटॉन कर देते हैं तो हमको कुल मिला के प्रोटॉनों की का द्रव्यमान मिल गया। धन Z ऋण ए ये जो है कुल मिला के न्यूट्रॉनों की संख्या है और इसमें अगर हम न्यूट्रॉनों का द्रव्यमान गुणा कर दें तो यहाँ पर जो है हमको कुल मिला के ये द्रव्यमान मिल जाएगा। और इस भारी नाभिक का जो है कुल द्रव्यमान कैपिटल एम था। इन सब के अंतर को निकालने के बाद में जो है हमको क्या मिलता है, डेल्टा एम मिलता है, जो द्रव्यमान की क्षति को दर्शाता है। और यह द्रव्यमान की क्षति बाद में एम सी का वर्ग, डेल्टा एम सी का वर्ग, ई बराबर एम सी का वर्ग, इस प्रकार से ऊर्जा के रूप में विमुक्त हो जाता है। अब ये कहानी आप लोगों ने समझ ली, तो आप बताइए द्रव्यमान क्षति क्या है? किसी नाभिक के विखंडन होने पर संतति नाभिक के आ, कुल द्रव्यमान का जो है मान उस मूल नाभिक के द्रव्यमान से कम होता है, इसे ही हम द्रव्यमान क्षति कहते हैं। यह द्रव्यमान क्षति क्यों होती है? क्योंकि जो है यहाँ पर कुछ द्रव्यमान ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है। छत्तीसगढ़ का 2021 का प्रश्न है और यहाँ पर आपको तीन अंक मिलने चाहिए। आगे देखेंगे, द्रव्यमान ए के साथ में प्रति न्यूक्लियन बंधन ऊर्जा में परिवर्तन को प्रदर्शित करने वाला ग्राफ खींचिए और उस क्षेत्र को अंकित कीजिए जहां पर नाभिकीय विखंडन होता है। तो इस ग्राफ में जो है हम एक बहुत महत्वपूर्ण बात देख सकते हैं और ये क्या है, देखिए यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो है हम जो है ऊर्जा की बात करेंगे जो कि मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट या मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के रूप में हमको दिखाई देगा। और यहाँ पर जो है हम द्रव्यमान संख्या को प्रदर्शित करेंगे जिसे हम Z से या A से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है, A से प्रदर्शित करते हैं। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, हमको एक ग्राफ मिलता है, ये कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। और यहाँ पर जो है क्या होता है कि यदि द्रव्यमान संख्या A जो है वह 10 से भाई 10 से कम है, 10 से कम है, और यदि जो है द्रव्यमान संख्या A जो है वो एक सौ, एक सौ सत्तर से अधिक है, A बड़ा, A जो है किससे अधिक है, 170 से अधिक है। ऐसी दो स्थितियों में हमको क्या दिखाई देता है कि यहाँ पर जो है संभावनाएं बढ़ जाती हैं कि नाभिकीय संलयन हो, नहीं नाभिकीय विखंडन हो, विखंडन हो, ठीक है। और यहाँ पर जो है संभावनाएं बन जाती हैं कि नाभिक का संलयन हो। तो इन दोनों स्थितियों में हम देखते हैं कि ये वो रेंज है जहाँ पर जो है नाभिकीय संलयन और नाभिकीय विखंडन की जो है संभावनाएं अधिक होती हैं। लेकिन अगर आप जो है यहाँ देखेंगे तो 30 से अधिक किंतु 170 से कम, इस रेंज में जितने भी नाभिक आते हैं यह बहुत ही ज़्यादा स्थायी होते हैं या बहुत ही ज़्यादा स्टेबल होते हैं और इन तत्वों में जो है नाभिकीय संलयन या विखंडन की घटनाएं नहीं होती हैं। तो अब जो है यहाँ पर जो है हम लोगों ने द्रव्यमान का परास देख लिया और यहाँ पर जो है हम उन क्षेत्रों को अंकित कर दिए जहाँ पर जो है नाभिकीय विखंडन होता है। तो नाभिकीय विखंडन 170 से अधिक के परास में होता है। अगले प्रश्न में आपसे क्या पूछा कि जहां पर नाभिक सर्वाधिक स्थायी होते हैं तो ये हो गया 30 से लेकर 170 तक, और यहाँ पर जो है छप्पन संतावन ये वाला जो है नाभिकीय, नाभिकीय भार संख्या जो है यहाँ पर सर्वाधिक स्टेबल जो है हमको नाभिक दिखाई देता है। आगे हम क्या देखते हैं कि नाभिक जो है सर्वाधिक प्रदर्शित करने वाला उस क्षेत्र को अंकित करिए जहाँ पर सर्वाधिक स्थायी और यहाँ पर जो है नाभिकीय संलयन, तो नाभिकीय संलयन के लिए ए का मान जो है वह 10 से कम होना चाहिए और ऐसी स्थिति में नाभिकीय संलयन की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। ये चीज़ें हम लोगों ने देखी हैं। अब हम देखते हैं प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा और द्रव्यमान के बीच ग्राफ कीजिए और इसके प्राप्त किन्हीं दो निष्कर्षों को लिखिए। तो इसके प्राप्त निष्कर्ष क्या बोलते हैं कि पहली बात यह है द्रव्यमान संख्या ए और ग्राफ किसके बीच खींचना है और न्यू, प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा मतलब ये एम ई वी वाला बंधन ऊर्जा के बीच में ग्राफ खींचना है। हम लोगों ने ग्राफ खींचा था, कुछ इस तरीके से दिखाई देता था। और इसके निष्कर्ष क्या हैं? इसके निष्कर्ष ये हैं कि जो हल्के नाभिक होते हैं बहुत ज़्यादा, जिनकी बंधन ऊर्जा एम ई वी जो है वह 10 से कम के नाभिकों के लिए, तो यहाँ पर हमको नाभिकीय संलयन की संभावनाएं अधिक दिखाई देती हैं। 170 से अधिक वाले जो है, जो नाभिक परमाणु भार वाली जो है जो नाभिक होते हैं उनके विखंडन की संभावनाएं अधिक होती हैं और सर्वाधिक स्थायी नाभिक हमें 30 से लेकर 170 परमाणु भार के रेंज में दिखाई देते हैं। तो ये 2019 का प्रश्न है और हम लोगों ने इसका भी उत्तर दे दिया। आगे देखेंगे कि नाभिकीय बल क्या है और नाभिकीय बल के दो अभिलाक्षणिक गुण लिखिए जो कूलाम बल से भिन्नता दिखाते हैं। यहाँ पर जो है हम एक ग्राफ इस तरीके से खींच सकते हैं और इस ग्राफ में जो है हमको ये दिखाई देता है। अब यहाँ पर क्या होता है कि यदि जो है हम इनके जो है बीच की दूरी, दो नाभिकों के बीच की दूरी को जो है डी से प्रदर्शित करें और इनके बल बीच में लगने वाले बल के या इनके बीच में लगने वाले स्थितिज ऊर्जा की बात करें, यहाँ पर ऊर्जा की बात करें, ऊर्जा की बात करें तो हमको यहाँ पर क्या दिखाई देता है कि जैसे जैसे दो नाभिकीय न्यूक्लियॉन है ना भाई, ये न्यूक्लियॉन है, इसका ध्यान रखें कि ये दो प्रोटॉन भी हो सकते हैं और ये जो दो, दो न्यूट्रॉन भी हो सकते हैं या एक प्रोटॉन या ये एक न्यूट्रॉन भी हो सकता है। ऐसी स्थिति में जैसे जैसे इनके बीच की दूरी जो है कम होती जाती है, वैसे वैसे इनके बीच का जो है जो स्थितिज ऊर्जा है वो भी जो है कम होते जाता है। और जब जहाँ यहाँ पर जो है सबसे ज़्यादा ऋणात्मक हमको जो है स्थितिज ऊर्जा दिखाई देती है, यहाँ पर जो है इन दोनों न्यूक्लियॉनों के बीच में सबसे स्थायी जो है संबंध होता है, मतलब इनके बीच में जो है लगने वाला जो बल है वो सबसे ज़्यादा स्थायी रूप में दिखाई देता है। अगर आप जो है इससे ज़्यादा दूरी बढ़ाने का प्रयास करेंगे तो इनके बीच में प्रति प्रतिकर्षण नहीं, इनके बीच में जो है आकर्षण का बल लगने लगेगा और ये आकर्षण का बल जो है इनको पास लाने का प्रयास करेगा। लेकिन यदि आप जो है दूरी को और कम करने का प्रयास करेंगे तो इस क्षेत्र में यहाँ पर इनके बीच में प्रतिकर्षण का बल लगने लगता है और यह एक दूसरे को दूर भगाने का प्रयास करते हैं। तो इस प्रकार हम क्या देखते हैं कि ये जो है बहुत ही छोटी दूरी का मतलब बल है। पहली बात यह है कि ये कूलम का बल से भिन्नता क्या है, तो ये पहली बात यह है कि कूलम जो है वो सामान्य दूरियों पर भी जो है बिल्कुल सही तरीके से काम करता है, जबकि नाभिकीय बल क्या होता है, बहुत ही छोटी दूरियों के लिए प्रभावशील है। दूसरी बात क्या है, दूसरी बात यह है कि यहाँ पर जो है कूलम के बल जो है दो समान आवेश के बीच में जो है प्रतिकर्षण का ही बल दिखाएंगे या दो विपरीत आवेशों के बीच में आकर्षण का बल ही दिखाएंगे। मतलब या तो वो आकर्षण का बल होगा या तो प्रतिकर्षण का बल होगा। जब हम किसकी बात कर रहे हैं, कूलम के बल की बात कर रहे हैं, लेकिन उन्हीं दो आवेशों के बीच में हम दोनों प्रकार का बल देखते हैं जो कि नाभिकीय बल द्वारा ही संभव है। तो हम लोगों ने ये दोनों जो है संभावनाएं देखी, ये दोनों चीज़ें देखी और ये 2021 का प्रश्न है, आपको इसकी तैयारी होनी चाहिए। आगे देखेंगे कि नाभिकीय विखंडन क्या है। एक अभिक्रिया दीजिए और नाभिकीय विखंडन हेतु एक 135 और 238 यूरेनियम में से कौन सा जो है ज़्यादा अधिक उपयुक्त है। अब आप देखिए कि नाभिकीय विखंडन में एक भारी नाभिक होता है, भाई यू दो सौ अड़तीस है, ये जो है क्या होता है कि एक भारी नाभिक है, इसे जब हम स्लो मूविंग इलेक्ट्रॉन मतलब स्लो मूविंग न्यूट्रॉन द्वारा जो है टक्कर मारते हैं तो यह संतति नाभिकों में विभक्त हो जाता है और हमको जो है यहाँ पर एक्स वन और यहाँ पर एक्स टू दिखाई देता है। अब जो है क्योंकि आप इस चैप्टर की तैयारी कर रहे हैं और हम 2022 के इस प्रश्न के लिए PYQ का जो है सीरीज चला रहे हैं, इसलिए आपको जो है इसके लिए एक अभिक्रिया देनी है। अब जो है आप इसमें जो है हमको एक प्रश्न आता है कि नाभिकीय विखंडन हेतु 135 यू और 238 यू में से कौन सा ज़्यादा उपयुक्त है। तो हमको पता है ये एक असल में ये 235 होना चाहिए और 235 यूरेनियम जो होता है वह ज़्यादा रेडियो एक्टिव पदार्थ है और इसे ही हम जो है ईंधन के रूप में उपयोग करते हैं। तो आप कमेंट सेक्शन में जो है इसका जो है वह पूरी तरीके से हमको क्या दिखाई देंगे, हमको यहाँ पर जो है इसकी अभिक्रिया लिख के बताएंगे कि यू दो सौ अड़तीस और यहाँ पर क्या आएगा और उसके बाद में धन एक न्यूट्रॉन, तो ये जो है एक न्यूट्रॉन हो जाएगा और इसकी अभिक्रिया से जो है कौन से दो संतति नाभिक निकलते हैं और कितनी ऊर्जा निकलती है इस बारे में, और तीन, तीन न्यूट्रॉन निकलते हैं। तो इस अभिक्रिया को पूरा करेंगे और कमेंट सेक्शन में बताएंगे और जो सही कमेंट होगा वो मैं आप लोगों को वहाँ पे हार्ट दे दूंगा या लाइक कर दूंगा। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अब नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन में अंतर पूछा है 2019 और उसके बाद में 2021 का प्रश्न है। हम जब भी जो है जो है आ, किसी भी दो राशियों के बीच में अंतर या समानताएं बताते हैं तो ज़्यादा अच्छा जो है तरीका ये है कि आप आधार बिंदुओं के बेसिस में जो है उनके बीच में अंतर बताएं। इससे जो है आपके आपकी उत्तर पुस्तिका जांचने वाले व्यक्ति को बहुत ज़्यादा सहूलियत होती है और आपका इंप्रेशन भी अच्छा बनता है। तो यहाँ देखेंगे, पहला है कि उपयुक्त नाभिक का जो है भार कैसा होना चाहिए। तो नाभिकीय संलयन के लिए जो है नहीं भैया, नाभिकीय विखंडन, हाँ, नाभिकीय संलयन के लिए हमको हल्के नाभिकों की आवश्यकता पड़ती है, जैसे हाइड्रोजन और हाइड्रोजन मिलके हीलियम बना देते हैं। लेकिन जो है भारी नाभिक जो है वह नाभिकीय विखंडन में उपयुक्त होते हैं, जैसे यूरेनियम 235 होता है। ठीक है, इसके बाद में जो है क्या इसके लिए तापमान की आवश्यकता होती है? तो नाभिकीय संलयन जो है वह अत्यधिक तापमान पर होता है। यहाँ पर क्या आना चाहिए, यहाँ पर जो है जैसे सूर्य के अंदर नाभिकीय संलयन होता है तो यह अत्यधिक अत्यधिक तापमान पर ही संभव है, जबकि सामान्य तापमान पर भी, जबकि सामान्य तापमान पर भी नाभिकीय विखंडन संभव है। अगली बात क्या है कि विमुक्त ऊर्जा जो है नाभिकीय संलयन से जो है विमुक्त ऊर्जा का जो है जो रेंज होता है वह 24 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है, जबकि 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास जो है हमको नाभिकीय विखंडन से ऊर्जा मिलती है। ठीक है, अब असल में अगली बात क्या है कि योग्य पदार्थ की उपलब्धता, तो यहाँ पर यूरेनियम दो सौ अड़तीस, थोरियम इस प्रकार से बहुत ही कम रेडियो एक्टिव पदार्थ है जिनका नाभिकीय विखंडन संभव है, लेकिन हाइड्रोजन, हीलियम ऐसे बहुत सारे जो है आ, हल्के नाभिक होते हैं जिनका जो है नाभिकीय संलयन संभव है, इसलिए ये अधिक या असीमित मात्रा में है। सूर्य में असीमित मात्रा में हाइड्रोजन उपलब्ध है, जबकि सीमित मात्रा में हमको नाभिकीय विखंडन के लिए उपयुक्त पदार्थ मिलते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि योग पदार्थों की जो है रेडियो एक्टिव प्रवृत्ति कैसी होनी चाहिए? तो नाभिकीय संलयन के लिए आप रेडियो एक्टिव हाइड्रोजन से ही करेंगे ऐसा कोई जरूरी नहीं है, मतलब ये आवश्यक नहीं है कि ये पदार्थ रेडियो एक्टिव हों, लेकिन नाभिकीय विखंडन सिर्फ रेडियो एक्टिव पदार्थों के लिए संभव है। तो हम लोगों को 2019 में पूछा गया प्रश्न, जिसके बाद में 2021 में इसे दोबारा पूछा गया और इससे जो है आपको तीन अंक मिलने की संभावनाएं हैं, तो इसको जो है आप बहुत अच्छी तरीके से पढ़ लें। अब अगला क्या है, नाभिकीय संलयन कहते किसे हैं और उदाहरण देकर समझाइए। जब दो हल्के नाभिक, जब दो हल्के नाभिक आपस में तेजी से टकराते हैं बहुत ऊर्जा के साथ में, तो इनके नाभिक जो है जुड़ जाते हैं और हमें एक भारी नाभिक मिलता है। इस प्रक्रिया को नाभिकीय संलयन कहते हैं और इसके फलस्वरूप जो है द्रव्यमान बंधन, मतलब द्रव्यमान हानि होती है और बहुत सारी ऊर्जा जो है वह निकलती है। तो इस प्रक्रिया को जो है नाभिकीय संलयन कहते हैं। अब आप क्या करेंगे, 2022 का ये प्रश्न है और अब आप इसके लिए जो है एक सही सलामत आप जो है क्या करेंगे, एक सही सलामत इस समीकरण को आप सही बनाएंगे। ये समीकरण जो है बिल्कुल सही बैठना चाहिए, तो आप ये सही समीकरण पूरा करेंगे और हम मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। द्रव्यमान क्षति किसे कहते हैं और इसके लिए सूत्र की स्थापना कीजिए। देखिए सबसे पहले हम लोगों ने द्रव्यमान क्षति की ही बात की है और यहाँ पर जो है हमारे पास में सूत्र भी लिखा हुआ है कि द्रव्यमान क्षति जो है वह कुल न्यूक्लियनों के भार, मतलब कुल प्रोटॉनों के भार और कुल न्यूट्रॉनों के भार और उसके बाद में वास्तविक रूप से जो है जिस भारी नाभिक का विखंडन हुआ है उसके भार का जो अंतर है उसे हम द्रव्यमान क्षति कहते हैं। और यही द्रव्यमान क्षति जो है किसमें परिवर्तित हो जाती है, ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। तो हम लोगों ने इस प्रश्न का भी उत्तर दे दिया। अब जो है हम अगला प्रश्न देखते हैं। अर्ध आयु को परिभाषित कीजिए और इसका क्षय नियतांक के साथ में संबंध स्थापित कीजिए। अब हमको जो है पता होना चाहिए कि जो, जो रेडियो एक्टिव पदार्थों को के जो है क्षय की जो दर होती है, जो रेडियो एक्टिव पदार्थों के क्षय की दर होती है वह किस बात पर निर्भर करती है कि उस रेडियो एक्टिव पदार्थ में कुल मिला के कितने ऐसे नाभिक उपलब्ध हैं जिनका जो है क्षय संभव है। और इस जो है सूत्र से जो है हमको एक सूत्र मिला और वो था एन बराबर एन नॉट गुणा ई का घात ऋण लैम्डा टी। ठीक है, अब इस सूत्र के जो है हम क्या करेंगे कि अर्ध आयु काल को परिभाषित करेंगे। किसी भी सैंपल में या किसी भी जगह पर जितने भी हमारे रेडियो एक्टिव नाभिक हैं, यदि उनकी संख्या घटकर आधी रह जाए, इसका मतलब होता है कि n का मान जो है वो n बटा एन नॉट बटा दो हो जाए, तो जब ये आधी रह जाए तो उसमें लगे हुए समय को जो है हम अर्ध आयु काल कहते हैं। अब ये जो है अर्ध आयु काल को हम कैसे परिभाषित करते हैं कि किसी भी सैंपल में उपलब्ध रेडियो एक्टिव नाभिकों की संख्या रेडियो एक्टिव डिके के बाद में, रेडियो एक्टिव क्षय के बाद में जब आधी रह जाती है तो उसके समय अंतराल को जो है हम अर्ध आयु काल कहते हैं। तो यहाँ पर n की बजाय जो है हमको एन नॉट और बटा दो हो जाएगा, एन नॉट बटा दो, और ये किसके बराबर हो जाएगा, एन नॉट गुणा ई के घात ऋण लैम्डा टी। अब जो है ये एन नॉट और ये एन नॉट कट जाएगा और हमको यहाँ पर कितना मिल जाएगा, एक बटा दो मिल जाएगा। तो एक बटा दो बराबर ई का घात ऋण लैम्डा टी, ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, तो हम जो है यहाँ पर अगर लॉग ले लेते हैं तो लॉग एक बटा दो लॉग एक बटा दो बराबर लॉग और यहाँ हो जाएगा ई की घात ऋण लैम्डा टी होता है। यदि आप जो है इसके गणित गणितीय स्वरूप को जानते हैं तो यहाँ पर शून्य दशमलव शून्य दशमलव छः दो आठ ये जो है छः दो आठ या ऐसा ही कोई मान निकलता है, ये जो है लॉग दो का मान निकल जाएगा और यहाँ पर जो है ये लॉग ई को हटा देगा और यहाँ पर हमको ऋण लैम्डा टी मिल जाएगा। अब हम क्या कर सकते हैं कि यहाँ पर जो है अर्ध आयु काल निकालना है तो अर्ध आयु काल का मान क्या हो जाएगा, टी हाफ टी हाफ बराबर शून्य दशमलव छः दो आठ और बटे में जो है हमको क्या मिल जाता है, यहाँ ऋण चिन्ह लगा के लैम्डा। और ये क्या है, यह है डिके कांस्टेंट, यानी कि इसको कहते हैं क्षय नियतांक। ये जो है क्षय नियतांक है और ये अर्ध आयु काल का सूत्र हो गया। ये जानकारी दे देने के बाद में आपको 2020 में तीन अंक मिलने वाले थे। तो हम लोगों ने इसके बारे में भी जो है समझ लिया और हम देखते हैं कि ये जो है अर्ध आयु काल क्षय नियतांक के व्युत्क्रमानुपाती होती है। ये तो जो है नियतांक है तो टी हाफ बराबर अनुक्रमानुपाती है एक बटा लैम्डा के, ये भी यहाँ पर सिद्ध हो जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से जो है हम लोगों ने इस, इस पाठ से रिलेटेड, इस अध्याय से जुड़े हुए सभी पूर्व प्रश्न पत्रों को देखकर उससे जो है महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा कर ली है। यदि आप चाहते हैं कि डिटेल में इस विषय पर चर्चा की जाए तो आप हमारे एप्लीकेशन में आइए और वहां पर आपको फुल लेंथ वीडियोस मिल जाएंगी। हम मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ में, और तब तक के लिए धन्यवाद।